तो भाई बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन है कि Ryzen 5 3500U और यहाँ पे Intel i3 के 10 जनरेशन की प्रोसेसर कौन सा बेटर है, कौन सा आपको लेना चाहिए। तो ये वाला क्वेश्चन लोग मुझे इंस्टाग्राम में पूछते ही रहते हैं, कौन सा बेटर है भैया, कौन सा बेटर है। तो आज आंसर जो है वीडियो से देने वाला हूँ, तो लास्ट तक वीडियो को देखो, इंटरेस्टिंग होने वाला है, इंफॉर्मेटिव होने वाला है। तो चलिए किक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. करना अच्छा लगता है तो लाइक जरूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब रेड बटन देख प्रेस कर, साइड में जो घंटी है प्रेस कर देना ताकि कोई भी अपडेट आप फ्रेश अपडेट से मिस ना करें। इस वीडियो का लाइक एम रखते हैं 522 लाइक्स, आप लोग जल्दी से जल्दी पूरा जरूर कर देना। तो यहाँ पे AMD की तरफ से जो है Ryzen 5 3500U और यहाँ पे Intel की तरफ से Intel i3 की 10 जनरेशन प्रोसेसर कोई भी पकड़ लो, तो ये यहाँ पे क्या डिफरेंस है दोनों के अंदर, कौन सा बेटर परफॉर्मेंस आप लोग को देगा, क्या क्या फीचर्स है, तो सारी चीजें यहाँ पे देखेंगे। तो दोस्तों पहले बात करते हैं क्यों Ryzen 5 3500U better है i3 10 generation से। तो दोस्तों यहाँ पर अगर बात करते हैं Ryzen 5 की कोर्स की, तो यहाँ पे बात करें कोर्स की तो यहाँ पे क्वाड कोर की CPU है दोस्तों ये, और i3 10 generation की बात करें तो यहाँ पे डुअल कोर आप लोग को CPU देखने को मिल जाती है। यहाँ पे दो कोर्स आप लोग को मिल जाएगी और दोनों की दोनों की फ्रीक्वेंसी की बात करें तो पर कोर फ्रीक्वेंसी जो है वो 2.1 गीगाहर्ट्ज की आप लोग को यहाँ पे फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। तो अगर यहाँ पे बात करते हैं थ्रेड्स की, तो यहाँ पर भी Ryzen 5 आगे चला जाता है दोस्तों। यहाँ पे चार कोर्स है तो ये आठ थ्रेड्स आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अगर बात करते हैं Intel i3 की 10 जनरेशन की, तो यहाँ पे आप लोग को दो कोर्स है तो चार थ्रेड्स आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो अभी बात करते हैं दोस्तों जीपीयू की फ्रीक्वेंसी की। अगर बात करते हैं Ryzen 5 की, Ryzen 5 में आप लोग को 1200 मेगाहर्ट्ज की जीपीयू फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाती है। अगर बात करते हैं i3 10 gen की, तो यहाँ पर आप लोग को जो है सिर्फ और सिर्फ 300 मेगाहर्ट्ज देखने को मिल जाती है। अभी बात आती है नैनोमीटर की, तो यहाँ पे नैनोमीटर टेक्नोलॉजी जो यूज किया गया है Ryzen 5 के अंदर आप लोग को 12 नैनोमीटर की चिपसेट देखने को मिल जाती है और यहाँ पे जो है i3 के अंदर आप लोग को 14 नैनोमीटर की चिपसेट देखने को मिल जाती है। तो ये दोनों डिफरेंस है। तो यहाँ पे नैनोमीटर्स में आप लोग को थोड़ी बहुत डिफरेंस देखने को मिल जाएगी। दो नैनोमीटर छोटी यहाँ पर जो है Ryzen 5 की प्रोसेसर आप लोग को देखने को मिलेगी, जो कि थोड़ी कम पावर कंज्यूम करेगी अगर कंपेयर करते हैं हम लोग i3 10 generation से। उसके बाद दोस्तों अगर ग्राफिक्स की बात करते हैं तो OpenGL की सपोर्ट जो है यहाँ पे OpenGL की Ryzen 5 के अंदर वर्जन जो है वो है 4.6 की वर्जन, और यहाँ पे अगर i3 10 generation की बात करें तो यहाँ पे 4.5 की वर्जन देखने को मिलेगी। तो 0.1 वर्जन जो है यहाँ पर हायर है Ryzen 5 के अंदर, जो कि आप लोग को अच्छी ग्राफिक्स प्रोड्यूस करने में मदद करता है। तो यहाँ पर भी एक स्टेप आगे निकल के जाता है Ryzen 5। तो यहाँ एल2 कैश की अगर बात करते हैं तो L2 cash में आप लोग को यहाँ पे Ryzen 5 के अंदर 2 MB की L2 cash देखने को मिल जाती है और यहाँ पे i3 की 10 जनरेशन के अंदर आप लोग को 0.5 MB की कैश देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे 1.5 MB की आप लोग को कैश ज्यादा देखने को मिल जाती है अगर कंपेयर करते हो Ryzen 5 3500U में। तो यहाँ पर भी जो है ये बाजी मार जाता है। उसके बाद आता है L1 cash की। तो L1 cash की बात करते हो तो 328 KB की आप लोग को L1 cash देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे अगर बात करते हैं i3 10 generation की, तो यहाँ पे आप लोग सिर्फ और सिर्फ 128 KB की आप लोग को L वन कैश देखने को मिल जाती है, जो कि यहाँ पर भी Ryzen 5 जो है बहुत ही तगड़ी परफॉर्मेंस आप लोग को दे देगी। तो दोस्तों आपने जान लिया कि यहाँ पर Ryzen 5 क्यों तगड़ा है। अभी बात करते हैं i3 में कुछ चीजें हैं जो Ryzen 5 में कमियां हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं i3 10 generation में क्या क्या चीज खास है। तो यहाँ पे फर्स्ट चीज आती है रैम की स्पीड। तो रैम की स्पीड जो है यहाँ पर Ryzen से यहाँ पे थोड़ी ज्यादा आप लोगों को देखने को मिल जाती है। टू ट्रिपल सिक्स मेगाहर्ट्ज की यहाँ पे आप लोग को रैम स्पीड देखने को मिल जाती है। अगर हम लोग कंपेयर करते हैं इसको Ryzen 5 से, तो Ryzen 5 के अंदर आप लोग को यहाँ पर ट्वेंटी फोर हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की आप लोग को रैम यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर जो है i3 जो है आगे चला जाता है। उसके बाद अगर बात करते हैं यहाँ पे अलग कनेक्टिविटी ऑप्शन की, तो यहाँ पर जो एक नई टेक्नोलॉजी यूज की गई है जो कि i3 10 generation के अंदर आप लोग को LTE इंटीग्रेटेड मिल जाती है। SoC के अंदर जो सिस्टम ऑन चिपसेट होती है ना, उसके अंदर आप लोग को LTE की सपोर्ट मिल जाती है, जो कि Ryzen 5 के अंदर मिसिंग है। तो ये वाली जो है रिस्पॉन्सिबल होता है अगर आप लोग डाउनलोड वगैरह करते हो फाइल्स, तो यहाँ पे फास्ट आप लोग को इंटरनेट स्पीड देखने को मिलेगी। अगर आप लोग कंपेयर करते हो Ryzen 5 से, तो इसकी कनेक्टिविटी जो है थोड़ी बहुत स्लो होगी अगर कंपेयर करते हैं i3 10 जनरेशन की, तो यहाँ पे i3 10 gen थोड़ा आगे चला जाता है। अगर मैक्सिमम रैम सपोर्ट की बात करते हैं तो मैक्सिमम रैम सपोर्ट जो है i3 10 जनरेशन के अंदर सिक्सटी फोर जी बी तक की मैक्सिमम सपोर्ट ये जो नेटिवली सपोर्ट करता है। और यहाँ पर जो है Ryzen 5 की बात करते हैं तो यहाँ पर आप लोग को थर्टी टू जी बी तक की मैक्सिमम रैम सपोर्ट देखने को मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे CPU के टर्बो क्लॉक स्पीड की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर 4.1 गीगाहर्ट्ज तक की आप लोग को यहाँ पे टर्बो बूस्ट देखने को मिल जाती है। अगर Ryzen 5 की बात करते हैं तो Ryzen 5 के अंदर आप लोग को 3.7 गीगाहर्ट्ज की आप लोग को टर्बो बूस्ट देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर i3 10 जनरेशन के अंदर आप लोग को 0.4 गीगाहर्ट्ज ज्यादा स्पीड देखने को मिल जाती है अगर कंपेयर करते हैं Ryzen 5 के साथ। तो यहाँ एल थ्री कैश की अगर बात करते हैं तो एल थ्री कैश में जो है यहाँ पर i3 की 10 जनरेशन में आप लोग को ज्यादा देखने को मिल जाती है। टू एम बी पर कोर आप लोग को यहाँ पे एल थ्री कैश देखने को मिल जाती है। अगर यहाँ पे बात करते हैं Ryzen 5 की, यहाँ पर आप लोग को वन एम बी पर कोर देखने को मिल जाती है। तो ये डिफरेंसेस थी जहां पर जो है i3 इससे ज्यादा आगे चला जाता है। ये सब दोस्तों बेसिक डिफरेंसेस थी जिसकी मदद से आप लोग कंपेयर कर सकते हो Ryzen 5 3500U और i3 की 10 जनरेशन प्रोसेसर के साथ। तो फाइनल कंक्लूजन की बात करते हैं तो यहाँ पे देखो यार Ryzen 5 जो है ना, Ryzen 5 बहुत ही एक कैपेबल प्रोसेसर है। यहाँ पर अगर फीचर्स की बात करते हैं तो बहुत ही अच्छी फीचर्स है। इस वाली प्रोसेसर को आप लोग डायरेक्टली कंपेयर कर सकते हो आई फाइव की सेवन जनरेशन, एट जनरेशन तक आप लोग इसको जो है कंपीट कर सकते हो। तो Ryzen 5 3500U में जो है बहुत सारी अमेजिंग फीचर्स है। पहले तो बात करें यहाँ पे आप लोग को एपीयू देखने को मिल जाती है, एक्सेलरेटेड प्रोसेसिंग यूनिट, जिसके अंदर आप लोग को बहुत ही अच्छी जो है ग्राफिक्स रिलेटेड काम अगर करते हो उसके लिए बहुत ही अच्छी साबित होती है। गेम प्ले वगैरह करते हो तो यहाँ पर जो है Ryzen 5 3500U के अंदर आप लोग GTA 5 जो है वो मीडियम टू लो सेटिंग्स के अंदर आराम से खेल पाओगे। तो ये वाली चीज़ बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आप लोग को लो रेंज के अंदर कोई भी लैपटॉप तगड़ी वाली चाहिए तो मैं रिकमेंड करूंगा यहाँ पे Ryzen 5 3500U के साथ जाओ, आपको बहुत ही एनहेंस परफॉर्मेंस मिलेगा। हल्के फुल्के एडिटिंग वगैरह भी आप लोग ईजिली कर पाओगे यहाँ पर। साथ साथ यहाँ पे फोटो एडिटिंग वगैरह करना है वो भी आप लोग यहाँ पे आराम से कर पाओगे। i3 की बात करें तो यहाँ पे Ryzen 5 के मुकाबले ये बहुत ही वीक है। इसकी जीपीयू फ्रीक्वेंसी देखते हो तो यहाँ पे 1200 है और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 300 है। तो यहाँ पर आप लोग को जो है गेम प्ले बिल्कुल ही अच्छा नहीं मिलेगा और यहाँ पर जो है आप लोग को बहुत ही स्लो स्लगिश परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है एज कंपेयर टू Ryzen 5। तो यहाँ पे अगर नॉर्मल वर्क करते हो, ऑफिस वर्क करते हो, जैसे कि आप लोग को स्प्रेडशीट वगैरह यूज़ करना है, वो सब करना है, या फिर इंटरनेट ब्राउज करना है, तो इसके लिए i3 perfect है, आप लोग इजीली यूज़ कर पाओगे। अगर वो गेमिंग वगैरह करना चाहते हो, थोड़ी वीडियो एडिटिंग वगैरह करना चाहते हो, तो आप लोग को Ryzen 5 3500U के साथ जाना चाहिए। देखो जो जो सिंपल चीज़ें होती है ना जिसकी मदद से एक बंदा समझ सकता है, वो मैंने कोशिश की आप लोग को समझाऊं, तो I hope आप लोग को समझ में आया हो। तो अगर पसंद आया ये वीडियो तो लाइक जरूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे जो सब्सक्राइब रेड बटन है प्रेस करो, साइड में जो घंटी है प्रेस कर देना, ताकि कोई भी अपडेट आप फ्रेश अपडेट से मिस ना करें। दोस्तों आई बटन में बहुत सारे वीडियोस के लिंक है, जाकर आप लोग चेकआउट कर सकते हो। और बेस्ट AMD Ryzen 5 की अगर लैपटॉप्स चाहिए तो वो नीचे मैंने लिंक कर दिया है, i3 की अगर लैपटॉप चाहिए वो भी मैंने लिंक कर दिया है, आप लोग जाकर वहां से भी चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe, bye bye.